दोस्तों, अगर आपको घर से बाहर जाना है और आपको चिंता है कि आपके प्लांट्स में पानी कौन देगा, तो आज की वीडियो में हम आपको दो ट्रिक्स बताएंगे। आप दोनों में से किसी भी ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं और आराम से तीन चार दिन अपनी छुट्टियां एंजॉय कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है karamveer, आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel rooftop gardener karamveer। चलिए जानते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Rooftop gardener karamveer चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
ट्रिक नंबर वन, इसके लिए आपको एक प्लास्टिक की बोतल चाहिए होगी। आपको प्लास्टिक की बोतल के ढक्कन में छेद होल्स करने हैं। तीन से चार होल काफ़ी रहेंगे। हमने ये छेद होल्स पहले ही कर रखे हैं। आप किसी कील या सुई को गर्म करके आसानी से बोतल के ढक्कन में छेद कर सकते हैं, जैसा आप देख रहे हैं। दोस्तों, ये ट्रिक बहुत आसान और इफ़ेक्टिव है। हमने काफ़ी टाइम इस ट्रिक का इस्तेमाल किया है। अभी आपको इस बोतल में पानी डालना है। बोतल को फुल पूरा पानी से ना भरें, थोड़ी सी जगह खाली रखें और बोतल को ढक्कन लगाकर बंद कर दें। दोस्तों, ट्रिक ये है, जब आप बोतल को उल्टा करोगे तो कुछ सेकंड तो पानी निकलेगा, लेकिन कुछ सेकंड बाद पानी निकलना बंद हो जाएगा। लेकिन जब सूरज की रोशनी धूप से पानी को हल्की गर्मी मिलेगी तो पानी बाहर आएगा। अभी आप इस बोतल को पौधे की मुख्य शाखा से थोड़ा दूर मिट्टी में गाड़ दें। अच्छे से बोतल को मिट्टी में दबाएं, जैसा आप देख रहे हैं। अगर आपका प्लांट पॉट बड़ा हो तो इसी प्रकार आप दो बोतल भी लगा सकते हैं। दोस्तों, कैपिलरी एक्शन की वजह से जब जब आपके गमले पॉट की मिट्टी सूखने लगेगी तो वह बोतल से पानी मॉइस्चर प्राप्त कर लेगी और बोतल का पानी बहुत धीरे धीरे निकलेगा। मिट्टी सूखने पर धीरे धीरे बोतल से पानी मॉइस्चर निकलेगा और आपके प्लांट सॉइल को मिल पाएगा। ये बहुत ही आसान तरीका है। इसका इस्तेमाल करके आप अपना हॉलीडे ट्रिप आराम से एंजॉय कर पाएंगे और आपका प्लांट वाटरिंग से बचा रहेगा। ट्रिक नंबर टू, इसके लिए आपको प्लास्टिक की बोतल में सिर्फ एक सुराख करना है। हमने सुराख पहले ही कर रखा है। अब आपको किसी लकड़ी या पाइप को बोतल से बांधना है। हम बोतल को टेप की सहायता से लकड़ी से बांध रहे हैं, जैसा आप देख रहे हैं। अगर आपके पास टेप नहीं है तो आप किसी रस्सी की सहायता से भी बोतल और लकड़ी को स्टिक को बांध सकते हैं। अब इस डंडी लकड़ी को अपने प्लांट के पॉट में डालेंगे। ये ग्लूकोज पाइप है। ये आपको किसी मेडिकल स्टोर, दवाई की दुकान पर आसानी से मिल जाएगा, लगभग दस रुपए में। अभी आपको इस ग्लूकोज पाइप के ऊपर वाले हिस्से को बोतल में डालना है, जहां आपने सुराग होल किया था। अगर ये अच्छे से फिक्स ना हो, लीक करे, तो इसे डालने के बाद बाहर से ग्लू लगा दें। अभी ग्लूकोज पाइप के नीचे वाले हिस्से को स्टिक के नीचे की साइड टेप से चिपकाएं। हमने इसे फिट कर दिया है।
अब बोतल में पानी डालेंगे। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से एक लीटर, दो लीटर या पाँच लीटर के कंटेनर को भी लगा सकते हैं। हमने बोतल में पानी भर लिया है। अब बोतल को कैप ढक्कन लगाकर बंद कर दें। अभी किसी नुकीली सुई की मदद से बोतल के ऊपर वाले हिस्से में चार पाँच सुराख करें। ग्लूकोज पाइप में बटन लगा होता है, जिसकी मदद से आप पानी के फ्लो को कम ज़्यादा कर पाएंगे। हमने इसके बटन को ऊपर कर दिया है और आप देख सकते हैं पानी का फ्लो तेज़ हो गया है। आप अपने हिसाब से इसका फ्लो कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप इसका फ्लो कम ही रखें, जिससे बहुत धीरे धीरे पानी की बूंदें मिट्टी में गिरेगी और आपकी सॉइल प्लांट को काफ़ी टाइम तक पानी मिल पाएगा। दोस्तों, अगर आपको ज़्यादा दिन ट्रिप पर जाना है तो बड़ी बोतल या कंटेनर का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों ही ट्रिक बहुत आसान और इफ़ेक्टिव है। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.